नमस्का, राजनमा टीही पर आपका स्वागत है, मैं प्रियाम आपके साथ एंसीपी नेता अजित पवार के शिंदे सरकार में डिप्टी सियम बनने को लेकर एंसीपी की कारेकारी अध्यक्षे सूपरिया सूले ने देरात प्रेस कॉन्टरेंस की सूले ने कहा कि महराष्ट में जो कुछ हुआ वो दुर्भाग के पूर्ण है दादा अजित पवार ने जो किया उससे दुख हुआ लेकिन मेरे दिल में उनके लिए हमेशा अधर रहेगा सूपरिया ने कहा कि अजित पवार और उनके साथ आठ विधायक जाकर शिंदे केम्प में क्यों मिल गए पार्टी इसके कारणों का आकलन करेगी हम इस पार्टी को फिर से बनाने के लिए लड़ेंगे सूले ने कहा कि शरत पवार पार्टी के सभी लोगों को अपना परिवार मानते थे मुझे खुशी होगी अगर सभी विद्रोई वापस लोटाए सूले ने कहा कि मेरे और अजित पवार के बिच क्या बात हुई वो नीजी है उसे में सब के साथ शेह नहीं कर सकती हूँ लेकिन एक बात तो है कि इस घटना करम के बाद भी अजित दादा के साथ मेरा रिष्टा नहीं बदलेगा हम दोनों के बिच कभी जगड़ा नहीं हो सकता क्योंकि मुझे भैस करना और लड़ना नहीं पसंद मैं जानती हूँ कि पर्सनल और प्रोफेशनल स्पेस को अलग कैसे रखा जाता है भाषपा पर निशाना साथ तेवे सूपरिया सुले ने कहा कि भाषपा हर समय चुनावी मुण में रहती है अब तक भाषपा नसीपी को ब्रश्ट पार्टी बताती थी और अवे हमारे नेताओं का स्वागत कर रही है कैसे मैं इस बारे में कोई कमेंड नहीं करना चाहती कि भाषपा का कैंडिडेट कोन होगा मैं दूसरों के घर में जाकने की बज़ाए अपने घर पर ध्यान दूगी सुले ने कहा कि इंकम टेक्स, CBI और ED को हम ICE कहते हैं मैं अभी उन अफसरों को दोश नहीं देती लेकिन ये सब दूसरी तरफ से हो रहा है मैं इन चीजों को ICE कहती हूं सुले ने कहा कि महाराश्ट में सरकार कैसे काम करेगी इसे लेकर कुछ कहना अभी जल्द बाजी होगी अभी तो उन्हें मंत्री पत मिले 12 घंटे ही हुए हैं देखते हैं आगे क्या होता है मैं NCP और सच्चाई के साथ हूँ ऐसी चुनोतियों का सामना में रोच करती हूँ अजित पवार वाला चेलिंज मेरे लिए नया है सूले बोली अजित पवार की सोच उनकी और बाकी NCP नेताओं की सोच से अलग थी सोच और नफरत दो अलग बाते हैं NCP के अंदर कभी नफरत या किसी तरह की गलत प्यमी नहीं थी हम अपने सभी विधायों को का सम्मान करते हैं मैं हमेशा अपनी पार्टी कारी करता और नेताओं से बात करती हूँ मैंने कल भी उनसे बात की थी और कल भी मैं उनसे बात करूंगी इसी के साथ बने रही है राजनामा टीवी के साथ धन्यवाद